नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरी यूट्यूब चैनल जीएस प्लेनेट पर। आज हम लोग 23 और 24 की खबरों को देखते हैं, उनके ऊपर जो प्रश्न बन सकते हैं संभवत उनको देखते हैं। ठीक है, तो शुरू करें, कर लिया जाए शुरू। बिल्कुल, थैंक यू। आज का पहला प्रश्न है कि हाल ही में राजनेता कल्याण सिंह का निधन हो गया, वह किस राज्य के मुख्यमंत्री रह चुके हैं? Recently Kalyan Singh died, he has been CM of which state. देखिए यहाँ पर एक इस क्वेश्चन को रिप्लेस किया जा सकता है, मुख्यमंत्री की जगह आपको राज्यपाल भी पूछा जा सकता है, क्योंकि वो दोनों संवैधानिक पदों पर रह चुके हैं। मैं बताऊंगा आपको कि कहाँ के वो मुख्यमंत्री थे, कहाँ के वो राज्यपाल रह चुके हैं। इसका आंसर फिलहाल मुख्यमंत्री के रूप में उत्तर प्रदेश होगा। तो उत्तर प्रदेश में वो दो बार मुख्यमंत्री रह चुके हैं, एक बार इक्यानवे और एक बार सत्तानवे में। ठीक है, दो बार रह चुके हैं। देख, राज्यपाल की अगर हम बात करें तो एक बार वो हिमाचल प्रदेश के मुख्य राज्यपाल रहे हैं और एक बार वो राजस्थान के रहे हैं। ठीक है, क्लियर है। तो दो राज्यों के राज्यपाल भी रह चुके हैं, गवर्नर भी रह चुके हैं। Has been governor of state Himachal Pradesh and Rajasthan and also CM of Uttar Pradesh twice. ठीक है, ये इनकी तस्वीर है। ये फायर ब्रांड हिंदू नेता के नाम से जाने जाते थे। जब ये इक्यानवे से बानवे के बीच में चीफ मिनिस्टर ऑफ उत्तर प्रदेश थे तो उसी समय उन्नीस सौ बयानवे में बाबरी डिमोलिशन हुआ था, बाबरी मस्जिद को गिराया गया था, जिसमें इनकी भी भूमिका संदिग्ध थी। बाद में इनको क्लीन चिट मिला था। हालांकि इसको लेकर इनको हीरोइक, मतलब एक तरह से हीरोइज्म का टैग दिया जाता है, मतलब इनको माना जाता है कि इन्हीं की वजह से वो गिरा था और इनको हिंदूवादी नेता बहुत पसंद करते थे। ठीक है, तो ये बातें थी। पूछा क्या जाएगा, या तो मुख्यमंत्री के रूप में इनका पूछा जाएगा या तो या तो राज्यपाल के रूप में। राज्यपाल दो स्टेट, हिमाचल प्रदेश और राजस्थान। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन आज का है कि भारतीय पंचांग के अनुसार विश्व संस्कृत दिवस कब मनाया जाता है? World Sanskrit Day is observed on which day as per Hindu calendar. तो हिंदू कैलेंडर आपको पता होना चाहिए। देखिए हिंदू कैलेंडर वास्तव में दो कैलेंडर होते हैं इस समय फिलहाल जो प्रचलन में है, एक है शक संवत और एक है विक्रम संवत। ठीक है, एक और संवत होता है गुप्त संवत, लेकिन जो है वो प्रचलन में नहीं है। तो विक्रम संवत और शक संवत। विक्रम संवत की अगर आप बात करें, विश्व का ये पहला कैलेंडर है। ठीक है, इसकी शुरुआत अभी जो हम लोग इंग्लिश कैलेंडर जिसे ग्रेगोरियन कैलेंडर बोलते हैं उसके सत्तावन वर्ष पहले हो चुकी थी, इसलिए इसको इसकी शुरुआत कब हुई थी? सत्तावन बीसी। आपसे पूछ लिया जाएगा विक्रम संवत की शुरुआत कब हुई थी? सत्तावन बीसी, यानी बिफोर क्राइस्ट ऑफ सत्तावन, फिफ्टी सेवन। और शक संवत की शुरुआत कब हुई थी? सेवेंटी एट ए डी में हुए थे। तो ये ग्रेगोरियन कैलेंडर के बाद आया था। ठीक है, तो भारत का जो कैलेंडर है, अगर हम बात करें भारत भारत सरकार ने किसे मान्यता दी है, तो भारत सरकार ने शक संवत को मान्यता दी है। भारत का राष्ट्रीय कैलेंडर जो है वो शक संवत है। फिलहाल ये दोनों हिंदू कैलेंडर है। ठीक है, शक संवत और विक्रम संवत। शक संवत की शुरुआत हुई थी 78 एडी में और विक्रम संवत की हुई थी 57 बीसी, बिफोर क्राइस्ट, ठीक है, ये ईस्वी में हुई थी और क्राइस्ट से पहले हुई थी। फिलहाल तो भारतीय पंचांग के अनुसार कब संस्कृत डे मनाया जाता है? देखिए ये हर सावन मास की पूर्णिमा पर मनाया जाता है, ठीक है। श्रावण मास आपको पता होना चाहिए, भारत के हिंदू जो कैलेंडर है उसमें बारह महीने होते हैं, जिसकी शुरुआत चैत्र महीने से होती है। चैत्र, वैशाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, सावन, ये पांचवा महीना होता है। सावन के बाद भाद्रपद, भाद्रपद के बाद अश्विन, अश्विन के बाद कार्तिक, कार्तिक के बाद पौष, पौष के बाद माघ, ठीक है, फिर फागुन, फागुन अंतिम होता है, ठीक है। तो सावन यानी जिसे श्रावण कहा जाता है कि मास पूर्णिमा पर एक प्रसिद्ध त्यौहार होता है, जिसको हम लोगों ने अभी कल ही सेलिब्रेट किया, क्या? रक्षाबंधन। तो रक्षाबंधन के दिन ही क्या मनाया जाता है? संस्कृत डे। अब जब कभी भी रक्षाबंधन बनेगा तब आपका संस्कृत डे मनाया जाएगा, विश्व संस्कृत दिवस मनाया जाएगा। क्लियर है? तो एग्जाम में क्वेश्चन पूछा घुमाकर रक्षाबंधन भी दे सकता है कि किस किस त्यौहार पर मनाया जाता है। तो विश्व संस्कृत दिवस मनाया जाता है, जिसका काम है पूरे विश्व में संस्कृत के एडॉप्शन को लेकर प्रमोट किया जाए। प्रमोट मतलब उसको ज़्यादा से ज़्यादा भाषा के तौर पर इस्तेमाल किया जाए, उस पर रिसर्च हो, उस पर बहुत सारे जो हमारे धर्म ग्रंथ या अलग अलग जो हिंदू ग्रंथ लिखे गए हैं उसके रहस्यों का उद्घाटन किया जाए। यही सब चीज़ें हैं, इसी को लेकर प्रमोट किया जाता है, ठीक है। अच्छा, इसकी शुरुआत कब से हुई थी? मान लीजिए पूछ लिया जाए कि संस्कृत दिवस की शुरुआत कब हुई थी, तो उन्नीस सौ उनहत्तर में इसकी शुरुआत हुई थी, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन आज का कि हाल ही में इस्माइल साबरी याकूब किस देश के प्रधानमंत्री नियुक्त हुए हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Recently Ismail Sabri Yaakob has appointed the prime minister of which country, ठीक है। अच्छा, एक और चीज़, अभी सी एच एस एल का पेपर और सी जी एल का पेपर एस एस सी का कंप्लीट हो रहा है, कंप्लीट हुआ है। अगर उसमें आप ध्यान देखें तो देखिए छः महीने का करंट अफेयर पूछा जा रहा है, ठीक है। और जैसा जो पूछा जा रहा है उसी पैटर्न पे मैं पढ़ा रहा हूँ, चिंता मत कीजिए। हालांकि 2020 दोनों का पेपर मार्च में होना था, मार्च अप्रैल, सॉरी अप्रैल में होना था, और वो पेपर कोविड की वजह से नहीं हो पाया था, जिसकी वजह से पेपर ऑलरेडी बन चुका था। तो इसलिए इसमें ज़्यादातर आपको खबरें 2020 की मिली होंगी, 2021 की नहीं मिली होंगी। तो इसके लेकर टेंशन मत लीजिएगा, अगली बार जो भी पेपर होगा वो आप एकदम सही ट्रैक पे हैं, एकदम सात आठ क्वेश्चन जो है डायरेक्ट करंट अफेयर से पूछे जाएंगे और चार पांच क्वेश्चन बैकग्राउंड यानी कि हिस्ट्री वगैरह से पूछ लिए जाएंगे। तो पंद्रह क्वेश्चन आपका करंट अफेयर से ही कवर हो जाएगा, ये मैं दावे के साथ कह रहा हूँ, ठीक है। तो तीसरा क्वेश्चन देखते हैं, जैसे कि बताया कि recently Ismail Sabri Yaakob has been appointed the prime minister of which country. तो ये मलेशिया के प्राइम मिनिस्टर नियुक्त हुए हैं। मलेशिया के प्राइम मिनिस्टर ने पिछले हफ्ते त्यागपत्र दे दिया था, उन्होंने वो बहुमत से, बहुमत उनको नहीं था, उनका जो संसद है, तो इसकी वजह से उन्हें त्यागपत्र देना पड़ा था। मैंने पिछले हफ्ते इसे कवर नहीं किया था इस न्यूज़ को, क्यों? क्योंकि मुझे पता था कि आगे आने वाले नए प्राइम मिनिस्टर जो भी होंगे उनको कवर ही करना होगा, तो दोनों एक साथ कवर कर देंगे। देखिए मैं आपके काम को घटाना चाहता हूँ, ठीक है, इफेक्टिव करना चाहता हूँ, इसीलिए फालतू की चीज़ें ना हो, ठीक। तो ये मलेशिया के प्राइम मिनिस्टर नियुक्त हुए। आइए न्यूज़ को डिटेल से देखते हैं, ठीक है। इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट है, Ismail Sabri Yaakob appointed new prime minister, ठीक है। वहाँ मलेशिया में आपको पता होना चाहिए, वहाँ राजा होता है, वहाँ हेड ऑफ नेशन कौन होता है, राष्ट्र का अध्यक्ष कौन होता है, राजा, या जिसे हम लोग बोलते हैं किंग, ठीक है।
किंग बोलते हैं। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ Malaysia king on Friday named Ismail Sabri Yaakob as the country's new prime minister. ठीक है, अच्छा इस्माइल साबरी से पहले कौन थे, मान लो ये भी पूछ लिया जाए तो ये रिप्लेस करते हैं किसको, मुहिद्दीन, मुहिद्दीन यासीन, मुहिद्दीन यासीन ये प्राइम मिनिस्टर हुआ करते थे। काफ़ी विवादित प्राइम मिनिस्टर हुआ थे। भारत के साथ इनके संबंध अच्छे नहीं थे। कश्मीर के मुद्दे पर इन्होंने यूनाइटेड नेशन में भारत के विपरीत, विपक्ष, विरोध में वोट दिया था, जिसकी वजह से भारत ने यहाँ से पाम ऑयल जो होता है, एक प्रकार का तेल होता है, का आयात हमने यहाँ पर कम कर दिया था, समझ में आया यार, बंद कर दिया था मलेशिया की वजह से, मलेशिया के प्राइम मिनिस्टर के। फिर वहाँ के लोकल लीडर्स ने इन पर दबाव डाला, बाद में बहुत सारी चीज़ें हुई थी, छोड़ दीजिए उनको। अभी आपको पता होगा पाल-, पाम ऑयल इतना इंपॉर्टेंट क्योंकि भारत ने इसको, इसके उत्पादन को बढ़ाने के लिए क्या किया, एक मिशन, राष्ट्रीय मिशन की शुरुआत की है पाम ऑयल बढ़ाने के लिए। और पाम ऑयल की जो भारत में उत्पादन सर्वाधिक कहाँ होती है वो आपको बताया था, कहाँ पर होती है, आंध्र प्रदेश में होती है। कहाँ पर होती है, आंध्र प्रदेश में होती है। देखिए ये सब लिंक कर लिया जाता है ऐसे, ठीक है। तो चलो मलेशिया के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं, विश्व में कहाँ पर है। देखिए ये एशिया में पड़ता है, साउथ ईस्ट एशियन नेशन, जिसे एशियान भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, एशियान जो देश है, देश हैं वहाँ पे ये पड़ता है। दस देश हैं यहाँ पर, ये देखिए ये पूरे के पूरे, ठीक है। ये भारत है यहाँ पर, ठीक है, ये भारत का पूर्वी हिस्सा है, तो वहाँ से देखते हैं, ठीक है। ये है मलेशिया। मलेशिया देखो ए-, एक इसका भाग इधर है, एक इसका भाग इधर है। तो मलेशिया की राजधानी क्या है, कुआलालंपुर, और इसकी करेंसी क्या है, रिंगित। क्या है, रिंगित। बाकी प्राइम मिनिस्टर के नाम अभी हमने देखा ही है, तो इसको यहाँ पे कवर करने की कोई ज़रूरत नहीं है। एक और जो, जो एग्जाम में पूछ लिया जाता है, ज्योग्राफी में प्रश्न बनता है बच्चा, हमने कई बार किया होगा, ये आपको दिख रहा होगा क्या है, ये सुमात्रा है। क्या है, सुमात्रा आइलैंड। और सुमात्रा आइलैंड आपको पता होना चाहिए कहाँ पर है, कहाँ पर, इंडोनेशिया। और ये क्या है, जावा है। और ये क्या है, बोर्नियो। ये तीन प्रमुख आइलैंड मिल गए इंडोनेशिया का निर्माण करते हैं। तो सुमात्रा और मलेशिया को अलग करने के लिए एक हमने आपको स्टेट यानी जलसंधि पढ़ाई है, उसका नाम क्या है बताओ, सोचो सोचो सोचो, बगलू मलक्का। क्या है, मलक्का। तो एग्जाम में पूछ लिया जाएगा कि मलक्का जलसंधि किन दो देशों को अलग करती है, तो मलेशिया और इंडोनेशिया को अलग करती है, ठीक है। अच्छा, किन दो सागरीय जलराशि को जोड़ती है, वाटर बॉडीज को जोड़ती है, ये अंडमान सी है, अंडमान सागर, और इसे यहाँ पर है जावा सी है, कभी कभी साउथ चाइना सी भी लिख सकता है, उसी का ब्रांच है, तो ये भी लिख सकता है, ठीक है। तो मलक्का स्टेट इंडोनेशिया और मलेशिया को अलग करती है, ये ज्योग्राफी में प्रश्न बन सकता है। चौथा क्वेश्चन आज का, महाराजा अग्रसेन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा किस राज्य में है? Maharaja Agrasen international airport is located in which state? Uttar Pradesh, Rajasthan, Haryana या पंजाब? नाम से क्या लग रहा है? ठीक है, हरियाणा में है। क्या है? हरियाणा में है। देखिए क्या क्या है, क्या न्यूज़ है भैया, देख लेते हैं कि हिसार एयरपोर्ट है। देखिए हिसार हरियाणा का एक शहर है, ठीक है, वहाँ पर एयरपोर्ट है। तो Hisar airport in Haryana renamed as Maharaja Agrasen international airport, ठीक है। महाराजा अग्रसेन का वहाँ पर कंट्रीब्यूशन रहा है हिसार में, ठीक है, तो इसलिए उनके कंट्रीब्यूशन को जो है कमेमोरेट करते हुए उनकी याद में इसे महाराजा अग्रसेन का नाम दे दिया गया हिसार एयरपोर्ट। ध्यान दीजिए, अभी ये अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट नहीं है, ठीक है, लेकिन फिर भी इसका नाम दे दिया गया अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट, ठीक है। अभी भी ये फंक्शनल नहीं है, ये 2024 से फंक्शनल होगा। 2024 से फंक्शनल होने का मतलब है 2024 से ये काम करना शुरू कर देगा, ठीक है। एग्जाम में पूछा जा सकता है, चूँकि करंट में है तो महाराजा अग्रसेन हवाई अड्डा कहाँ है, किस राज्य में है, तो हरियाणा में है, ठीक है। हरियाणा की बात कर लेते हैं। हरियाणा ये देखिए आपको पर्पल कलर का दिख रहा होगा, ये एक राज्य है, लैंड लॉक्ड है, लैंड लॉक्ड नहीं, इसको बोलते हैं क्या कि ये किसी भी अन्य देश के बॉर्डर पर स्थित नहीं है, ना ही समुद्री सीमा पर है और ना ही स्थलीय सीमा पर है, ठीक है। ऐसे आपके छत्तीसगढ़ है, मध्य प्रदेश है, झारखंड है, तो ऐसे कुछ राज्य हैं जो, जो किसी भी राज्य, किसी भी देश या समुद्र के साथ सीमा साझा नहीं करते हैं। तो हरियाणा जिसकी राज, राजधानी क्या है, चंडीगढ़ है। इसकी स्थापना कब हुई थी, उन्नीस सौ छियासठ में, 1966 में यह पंजाब से अलग हुआ था। फिर देखो गवर्नर मैं यहाँ लिखना भूल गया, जब मैं गवर्नर का नाम लिखना भूल जाऊँ तो आपको समझ लीजिए कि क्या करना है, आपको कमेंट करना है। तो कमेंट करके बताइए हरियाणा के गवर्नर कौन है, ठीक है। सीएम कौन है, मनोहर लाल खट्टर जी हैं। यहाँ पर एकमात्र नेशनल पार्क है जिसका नाम है सुल्तानपुर, और यहाँ का प्रमुख डांस है जो फोक डांस झूमर है। क्या है, झूमर। ध्यान दीजिए, घूमर नहीं, घूमर राजस्थान का है और घूमर ओडिशा का है, झूमर हरियाणा का है, ठीक है। इसके अलावा खोरा भी है और भी है, लेकिन इंपॉर्टेंट यही है झूमर, ठीक है। हाँ, तो आपको कमेंट क्या करना है भैया कि हरियाणा का गवर्नर का नाम कवर करना है, ठीक है, ये कमेंट करना है। एक और चीज़, अभी हरियाणा से दो वेटलैंड जो है क्या हुए थे, शामिल हुए थे रामसर साइट में, दो दिन पहले हमने आपको पढ़ाया था, याद आया नहीं याद आया? तो रामसर साइट अब क्या होता मैंने वहाँ पर डिटेल में बताया था, ठीक है, अभी हम नहीं बता पाएंगे। वेटलैंड का मतलब नम क्षेत्र होते हैं, जो भारत में ऐसे छियालीस नम क्षेत्रों को रामसर साइट में इंक्लूड किया गया है। दो उसमें से रिसेंट हरियाणा के हैं, दोनों का नाम आपको कमेंट करना है। देखो ऐसे जब मैं पूछूंगा आप कमेंट करेंगे ना भैया, आपका तैयार हो जाएगा, जो जो कमेंट करेगा उसका पक्का तैयार हो जाएगा। और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि हरियाणा से जो दोनों जो वेटलैंड है वो रामसर साइट में लॉन्च मतलब शामिल किए गए हैं। दो गुजरात से भी हुए हैं, तो चार इस साल जो है ज्वाइन किए हैं रामसर साइट को, या शामिल किया गया है, इंक्लूड किया गया है। तो बयालीस से अब छियालीस हो गया भारत का आंकड़ा, और हरियाणा में ये दो हैं, दो आपको कमेंट करना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आज का पांचवा क्वेश्चन, सिम्हाद्री, ठीक है, इंपॉर्टेंट प्लेस प्लेस है सिम्हाद्री, जिसमें देश का सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर पावर प्रोजेक्ट की शुरुआत हुई है, किस राज्य में है? Simhadri the largest floating solar power project of India has been commissioned recently, it is located in which state? ध्यान दीजिए यहाँ पर कुछ कंफ्यूजन हो सकता है, ध्यान दीजिए। सोलर पार्क का मतलब समझते ही हो, ठीक है, आपको पता होना चाहिए कि क्या होता है कि, कि ऐसे सोलर पैनल होते हैं, ठीक है, वो जब ऐसे खेत में लगा दिए जाते हैं तो वो सोलर पार्क कहलाते हैं, लेकिन जब वो नदी या झील के ऊपर या नहर के ऊपर लगा दिए जाते हैं तो वो क्या कहलाता है, फ्लोटिंग सोलर पार्क। सोलर मतलब तैरता सोलर पार्क, ठीक है।
तो काम क्या कर, क्या करेगा भैया, बिजली उत्पादन करेगा। कैसे? सूर्य से जो आ रही किरणें हैं उनके अंदर जो एनर्जी होती है उसको ट्रांसफॉर्म करेगा, उसको जो है रिप्लेस, उसको ट्रांसफॉर्म यानी कि उसको बदल कर क्या कर देगा, आपको इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करेगा। तो इस तरह का तकनीक बहुत काम कारगर है। आजकल इसे स्वच्छ ऊर्जा बनाया जा रहा है, क्लीन एनर्जी प्रोड्यूस की जा रही है, ठीक है। तो दुनिया का जो largest solar power, floating solar power है वो कहाँ पर है, कहाँ पर है? इंडोनेशिया में उसका उद्घाटन हो चुका है। याद करो हमने पिछले महीने कवर किया था, इंडोनेशिया में है। भारत में कहाँ है? तो भारत में भैया सिमाद्री, सिमाद्री और ये सिमाद्री कहाँ है भैया? ये आंध्र प्रदेश में विशाखापट्टनम नामक जगह पर है। विशाखापट्टनम नाम सुना होगा, वाइजैग भी बोलते हैं इसे, आंध्र प्रदेश में यह है। अब आप कुछ बच्चे कंफ्यूज होंगे कि भैया ओंकारेश्वर डैम में भी जो मध्य प्रदेश में है वहाँ पर भी तो विश्व का सबसे बड़ा, वहाँ पर भी लिखा होगा विश्व का सबसे बड़ा फ्लोर सोल, सोलर पावर बनाया जा रहा है, फ्लोटिंग वो भी, ठीक है। लेकिन भैया ओंकारेश्वर वाला भी कमीशन नहीं हुआ भैया, चालू नहीं हुआ, वो प्रोजेक्टेड है, 2025 के आसपास चालू होगा, समझ में आ रहा। और उसका जो क्षमता है वो 100 मेगावाट का है। जैसे इसका क्या है सिमाद्री, ये 25 मेगावाट है, मेगावाट, ठीक है, ये 25 मेगावाट और ये 100 वाला है। अभी वो चालू नहीं हो, जब चालू हो जाएगा तो वो विश्व का सबसे बड़ा हो जाएगा ओंकारेश्वर वाला। क्लियर है, ठीक है। हाँ ये देखिए, अच्छा एक और चीज़ है कि इसे किसने बनाया, तो एनटीपीसी ने बनाया। एनटीपीसी का मतलब समझते ही नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन। इसका काम क्या है, हीट से बिजली उत्पन्न करना। थर्मल, थर्मल का मतलब समझते हो ना, हाँ, ताप, ताप से बिजली उत्पन्न करना, कोयला जलाकर, डीजल जलाकर उससे बिजली बनाना। तो ये क्या कर रहा है कि पावर, सोलर पावर प्रोजेक्ट भी कई सारे ये कमीशन कर रहा है, ठीक है। तो आंध्र प्रदेश में शुरू हुआ, देखा यहाँ पर लिखा है शुरू हुआ, बाकी जो ओंकारेश्वर वाला है वो भी शुरू नहीं हुआ है, वो प्रोजेक्टेड है, वो बन रहा है, ठीक है। अभी उसने प्रोडक्शन शुरुआत नहीं किया। देखिए इसकी क्षमता क्या है, 25 मेगावाट, ठीक है, समझ में आ गया। अब जो है अगला क्वेश्चन आज का कि हाल ही में भारत का सबसे ऊंचा हर्बल पार्क का उद्घाटन हुआ है, या किस राज्य में है? Recently herbal park located in the highest altitude in India has been inaugurated, it is located in which state? तो ये कौन से राज्य में है? ये उत्तराखंड राज्य में है, ठीक है। हर्बल का मतलब समझ रहे हो, हर्बल का मतलब क्या होता है, आयुर्वेदिक टाइप का, ठीक है। तो आयुर्वेदिक पार्क बनाया गया, बहुत ऊंचाई पर स्थित है, काफ़ी ऊंचाई, ग्यारह हज़ार फीट ऊपर स्थित है। देखिए ये है बद्रीनाथ चोटी के पास है, ठीक। न्यूज़ है कि India's highest herbal garden at eleven thousand feet altitude inaugurated in Uttarakhand, ठीक है। बहुत ज़्यादा ऊंचाई पर है, इतनी ज़्यादा ऊंचाई पर बर्फ़ मिलने लगती है, इस वजह से यहाँ पर हर्बल पार्क या गार्डन बनाना बड़ा मुश्किल काम है, ठीक है। और ये कहाँ पर स्थित है, बद्रीनाथ चोटी के पास है, ठीक है। इंडिया और चाइना के पास में ये बॉर्डर में चमोली डिस्ट्रिक्ट पड़ता है। और गांव का नाम है, गांव का नाम भी याद रखिए, माणा। क्या नाम है? माणा। माणा याद रखिएगा, एग्जाम में ये भी पूछा जा सकता है गांव का नाम, ठीक है।
क्लियर है? अब देख लेते हैं, ये हिंदी में पढ़ लीजिएगा, ठीक है। और उत्तराखंड के बारे में देख लेते हैं। उत्तराखंड जिसकी शुरुआत कब हुई थी? ये उत्तर प्रदेश से अलग किया गया था 9 नवंबर 2000 में। इसकी राजधानी देहरादून है और गैरसैंण इसकी समर कैपिटल, समर कैपिटल मतलब गर्मियों में गैरसैंण हो जाएगा इसका राजधानी, ठीक है, ठीक है। अच्छा, इसकी गवर्नर का नाम क्या है? बेबी रानी मौर्य। इसके सीएम कौन है? पुष्कर सिंह धामी, ठीक। यहाँ पे चार प्रमुख नेशनल पार्क है, Jim Corbett, Rajaji, valley of flowers और नंदा देवी। नंदा देवी यहाँ का बायोस्फीयर रिजर्व भी है और वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है। ये एग्जाम में कई बार पूछा गया। और यहाँ की प्रसिद्ध चोटी भी है, माउंटेन भी है एक, ठीक है। और डांस यहाँ की बात कर ले तो छपेली, गढ़वाली और कजरी यहाँ की प्रमुख लोक नृत्य है। लोक नृत्य मतलब समझ रहे हो ना, स्थानीय नृत्य, ठीक है। ये उत्तराखंड के बारे में था। आज का लास्ट और सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन, ओणम त्यौहार किस राज्य में मनाया जाता है? सिंपल सा क्वेश्चन, बहुत सारे बच्चे जानते होंगे। Onam festival is celebrated in which state? तो भैया ये केरल का प्रसिद्ध त्यौहार है। यहाँ केरल का सबसे बड़ा त्यौहार है, दस दिन मनाया जाता है। It is celebrated in ten days. समझ में आ रहा है? हाँ, ठीक है। ओणम 2021 क्यों भैया? सीधी सी बात है, 12 अगस्त से शुरुआत हुई, 23 अगस्त को समाप्त हो रहा है, इसलिए ओणम फेस्टिवल मनाया गया, केरल में मनाया जाता है। इसमें देखिए अलग अलग दिन अलग अलग चीज़ें की जाती है। इसका जो सबसे महत्वपूर्ण फेज होता है कि झील में नौका की दौड़ कराई जाती है। क्या दौड़ कराई जाती है? नौका की दौड़, जिसमें एक नाव पर कई कई सारे लोग बैठकर जो है वहाँ पर रेस होती है। वो बड़ा ही इंटरेस्टिंग होता है। मैं गया था केरला, देखा था, मज़ा आ गया था, ठीक है। कोई बात नहीं, आप भी जाइएगा कभी देखिएगा, बड़ा ही खूबसूरत है केरल, ठीक है। केरल के बारे में और देख लेते हैं थोड़ा सा भैया। केरल, केरल एक महत्वपूर्ण भारतीय राज्य है, यह आपको दिख रहा है, ठीक है। ये ग्रीन वाला कर्नाटक और तमिलनाडु दो राज्यों से घिरा हुआ है। इसे भगवान का घर भी कहा जाता है, गॉड्स ऑन लैंड भी कहा जाता है इसे। इसकी कैपिटल क्या है? तिरुवनंतपुरम। सीएम कौन है? पी विजयन। गवर्नर कौन है? मोहम्मद आरिफ खान, ठीक है। यहाँ के प्रमुख नेशनल पार्क कई सारे हैं, जो सबसे महत्वपूर्ण है साइलेंट वैली, इराविकुलम, पेरियार, ये तीन सबसे महत्वपूर्ण है। बायोस्फीयर रिजर्व यहाँ के कौन सी है? अगस्त्यमलाई। यहाँ की प्रमुख चोटी कौन सी? पर्वत इलायची पर्वत, जिसे कार्डमम हिल्स भी कहा जाता है। इंपॉर्टेंट लेक कौन सा? वेम्बनाड, एक लैगून झील है। लैगून झील हम बार बार बता बताते हैं कि ऐसा झील जो सागर का भाग जब कभी स्थल में घुस जाता है तो यहाँ पर वो क्या होता है, झील बना देता है। तो सागर के किनारे जो स्थित झील होते हैं इस तरह के, वो लैगून झील कहलाते हैं। तो वेम्बनाड यहाँ की प्रसिद्ध लैगून झील है। भारत की सबसे सबसे बड़ा लैगून झील आपको बताना है कमेंट करके। अभी दो तीन दिन पहले पढ़ाए थे हमने। भारत का सबसे बड़ा लैगून झील आपको बताना है, lagoon lake, largest lagoon lake of India. और वो भारत का ही नहीं, एशिया का सबसे बड़ा है, ठीक है। हाँ बताओ कमेंट करके, और ना कमेंट किए तो बहुत मारेंगे, पीटेंगे तुम लोगों को। अच्छा, यहाँ का प्रमुख डांस कौन कौन सा है? मोहिनी अट्टम और कथकली, ठीक है। क्लासिकल डांस है ये, शास्त्रीय नृत्य, ठीक है। तो ये केरल के बारे में था, इतना याद कर लीजिए, केरल बहुत है, ठीक है। तो आज हमने सात क्वेश्चन कवर किए, सातों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, ठीक है। कहीं कोई डाउट हो तो ज़रूर बताइएगा, कमेंट करिएगा, मैं उसे सॉर्ट आउट करने की कोशिश करूँगा। पीडीएफ हमेशा की तरह डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।